स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। सो गाइज, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप सभी अपना credit card का पैसा को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप सभी ट्रांसफ़र करेंगे, वो तरीका मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं। जैसा कि गाइज एग्जांपल मेरा यहाँ पे देख सकते हैं कि आप सभी को credit card दिख रहा होगा। इस credit card का लिमिट जो कि मुझे यहाँ पे 10,000 रुपये मिला हुआ है, तो इस credit card का इस लिमिट को अपने अकाउंट में आप सभी कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो अगर आप सभी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, credit card लिमिट मिला हुआ है, तो इस अमाउंट को अगर आप सभी अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इस वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी को बताते हैं किस प्रकार से आप सभी इस अमाउंट को जो कि अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस अमाउंट को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए आप सभी को क्या करना होगा, फोन पे ओपन कर लेना है। सो गाइस, तो आप सभी को फोन पे ओपन करने के बाद अब क्या करना है गाइस, मैं आप सभी को पूरा स्टेप बाय स्टेप बताता हूं, तो बिल्कुल भी आप सभी वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, पूरा स्टेप देखिए तभी आप सभी का पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगा, वरना नहीं हो सकता है। तो इसलिए आप सभी को पूरा देखना है, इस वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। तो आप सभी को सबसे पहले क्या करना होगा गाइस, यहाँ पे एक ऑप्शन आप सभी को मिलेगा। जैसे ही फोन पे ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का ऑप्शन है। इस वाले में आप सभी को एक फीचर्स मिलेगा। यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि रेंट पेमेंट के नाम से एक फीचर्स है जो कि यहाँ न्यू लिखा हुआ है। उसके बाद नीचे यहाँ पे रेंट पेमेंट लिखा हुआ है, इस वाले पे आप सभी को क्लिक कर लेना है। करने के बाद दोस्तों अब आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। सो गाइस, तो यहाँ पे आप सभी को चार ऑप्शन मिलते हैं। मैं आप सभी को बता दूं, सबसे पहला होम शॉप। तो आप सभी को क्या करना है, इसी वाले पे क्लिक कर लेना है। होम शॉप रेंट है, इस वाले पे ही आप सभी क्लिक करेंगे तो करने के बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। तो अब क्या करना है गाइस, यहाँ पे आप सभी को रेंट अमाउंट डाल लेना है। उसके बाद प्रॉपर्टी नेम आप कुछ भी यहाँ पे डाल देंगे। तो जैसे कि मान लीजिए अगर आप सभी को यहाँ पे अमाउंट करना है तो मैं आप सभी को बता दूं, यहाँ पे मिनिमम अमाउंट आप सभी 1000 रुपये कर सकते हैं, 1000 से कम का अमाउंट यहाँ पे नहीं होगा। तो आप सभी कम से कम मिनिमम 1000 रुपये यहाँ से निकाल सकते हैं, इससे कम का राशि नहीं निकाल पाएंगे। तो आप सभी को यहाँ पे अमाउंट डाल लेना है। उसके बाद प्रॉपर्टी नेम में कुछ भी आप सभी यहाँ पे लिख देंगे। लिखने के बाद यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले में क्लिक कर लेंगे। करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी को दो ऑप्शन मिलता है। तो सबसे पहले आप सभी को लैंड लोड नेम में यहाँ पे भी आप सभी अपना नाम जो कि डाल लेंगे। डालने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर ऑप्शनल है, आप सभी चाहे तो यहाँ पर देंगे वरना इसको छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है। पहला दोस्तों, अगर आप सभी अपने बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं तो यहाँ से ऐड बैंक अकाउंट कर लेंगे। तो ज़्यादातर लोग बैंक अकाउंट में ही लेना चाहते हैं तो बस इसी वाले पे आप सभी को क्लिक कर लेना है। करने के बाद दोस्तों जितने भी इसमें आप सभी बैंक जो कि पहले से ऐड कर लेंगे। अगर आप सभी का बैंक यहाँ पे पहले से ऐड नहीं है तो प्लस वाले पे क्लिक करके जो भी बैंक में आप लेना चाहते हैं यहाँ पे दोस्तों आप सभी सिलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि अगर आप सभी यहाँ पे हम सेंट्रल सेलेक्ट कर लिए हैं तो आप सभी को क्या करना है, बिल्कुल सही सही अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल लेंगे, क्योंकि जो भी अकाउंट नंबर आप डालेंगे इसी में आप सभी का पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। ट्रांसफर होने के बाद दोबारा रिकवरी आप सभी का जल्द ट्रांसफर होने के बाद आप सभी का अमाउंट जल्द जो है रिटर्न नहीं होगा, इसलिए सही सही बिल्कुल यहाँ पे अमाउंट आप सभी फिल कर लेंगे। उसके बाद नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले में क्लिक कर लेंगे। तो करने के बाद आप सभी का यहाँ पे बैंक जो कि ऐड हो जाएगा, यानी कि सेव हो जाएगा। उसके बाद जो भी आप सभी का बैंक अकाउंट नंबर है यहाँ पे सर्च कर लेंगे, जिस नाम से आप सभी लिखे रहेंगे वो यहाँ पे सर्च कर लेंगे। तो जैसे कि मैं अपना नाम यहाँ पे लिखा हूँ, मैं अपना बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे सर्च कर लिया हूँ, मेरा आ गया है। देख सकते हैं कि बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे ऐड कर लिए हैं। लैंड लोड नेम में मैं अपना नाम यहाँ पे फिर से डाल देता हूँ। डालने के बाद अब फिर से आप सभी को कंटिन्यू वाले पे क्लिक कर लेना है। सो गाइज अब आप सभी को यहाँ पे क्या करना है गाइज, आप सभी को कार्ड नंबर डालना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे देखेंगे आप सभी के यूज अनदर credit card लिखा हुआ है, इस वाले पे आप सभी क्लिक करेंगे। तो करने के बाद जो है दोस्तों अब आप सभी के सामने क्या होगा कि कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को कार्ड नंबर यहाँ डालना है एंड एक्सपायरी डेट आप सभी यहाँ डालेंगे। CVC number जो होता है वो यहाँ डालेंगे और डालने के बाद नीचे फिर से आप सभी को तो यहाँ पे CVC number डालने के बाद पे रेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले पे आप सभी क्लिक कर लेंगे। सो गाइज करने के बाद जो भी आप सभी का credit card रहेगा उसके पेज पे आप सभी को लेकर चला आएगा। इसके बाद दोस्तों अब आप सभी को यहाँ पे क्या करना है, एक OTP आता है, उस OTP को आप सभी को यहाँ पे डाल करके एंड कंफर्म वाले पे आप सभी को क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप सभी इस वाले पे क्लिक करेंगे, OTP डाल करके कंफर्म वाले पे क्लिक करेंगे, आप सभी के बैंक अकाउंट में जो भी अमाउंट डाले रहेंगे इंस्टेंट जो कि ट्रांसफर हो जाता है। तो ये तरीका है दोस्तों credit card अमाउंट को अपने अकाउंट में ट्रांसफर करने का सबसे आसान तरीका। credit card का पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफर करने का सबसे आसान तरीका यही है जो कि मैंने आप सभी को बता दिया है। तो कुछ इसी तरीके से आप सभी अपना पैसा अपने अकाउंट में जो कि इसी तरीके से ट्रांसफर कर लेंगे। तो मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप सभी इस अमाउंट को ट्रांसफर करते हैं, 1000 रुपये ट्रांसफर करते हैं, तो आप सभी को 20 रुपये जो कि यहाँ पे एडिशनल फीस आप सभी को देने पड़ेंगे। कहीं से भी आप सभी इस ट्रांजेक्शन करेंगे, credit card का पैसा अपना अकाउंट में लेना चाहेंगे तो कहीं से भी लीजिए, आप सभी को एडिशनल फीस जो कि देना ही पड़ेगा, इसलिए कहीं से भी कीजिए, ये फीस आप सभी को लगने ही वाला है। तो इस तरीके से आप सभी अपना पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।